केंद्र सरकार के उपभोक्ता कार्य, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने खाद्य तेल की कीमतों में कमी आने का दावा किया है। उपभोक्ता कार्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार पिछले एक महीने से खाद्य तेलों की कीमतों में कमी आ रही है। कुछ मामलों में गिरावट लगभग 20 प्रतिशत तक आ रही है। जैसा कि मुंबई के कुछ खाद्य तेलों की कीमतों में दिख रहा है, मंत्रालय के मुताबिक पाम ऑयल की कीमत 7 मई 2021 को एक रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो अब 19 फ़ीसदी घटने के साथ एक सौ रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई है। सनफ्लावर ऑयल की कीमत 5 मई 2021 को एक सौ रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो अब 16 प्रतिशत की गिरावट के साथ एक सौ सत्तावन रुपये प्रति किलोग्राम पर आ चुकी है। सोया तेल की कीमत 20 मई 2021 को एक सौ बासठ रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो अब मुंबई में 15 फ़ीसदी की गिरावट के साथ एक सौ अड़तीस रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई है। सरसों के तेल के मामले में 16 मई 2021 को कीमत एक सौ पचहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम थी। अब यह लगभग 10 प्रतिशत की गिरावट के साथ एक सौ सत्तावन रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई है। जबकि 14 मई 2021 को मूंगफली के तेल की कीमत एक सौ नब्बे रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो अब यह 8 प्रतिशत की गिरावट के साथ एक सौ चौहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम पर आ गई है। वहीं 2 मई 2021 को वनस्पति की कीमत एक सौ चौपन रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो अब 8 प्रतिशत की गिरावट के साथ एक सौ इकतालीस रुपये प्रति किलोग्राम पर पहुँच चुकी है। ध्यान देने वाली बात यह है कि खाद्य तेल की कीमतें कई जटिल कारकों पर निर्भर करती है, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय कीमतें और घरेलू उत्पादन भी शामिल है। चूँकि घरेलू खपत तथा उत्पादन के बीच का अंतर अधिक है, इसलिए भारत को बड़ी मात्रा में खाद्य तेल का आयात करना पड़ता है। सरकार इस मुद्दे को स्थायी आधार पर हल करने के लिए मध्य एवं दीर्घकालिक उपायों की एक श्रृंखला पर काम कर रही है। ये उपाय भारत को खाद्य तेलों में आत्मनिर्भर बनाने में योगदान देंगे।